देखिए कितना सुनहरा कलर इसमें आया है। इस तरह से जब हम भजिए बनाते हैं तो प्याज बहुत ही क्रिस्पी हो जाते हैं और खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाने जा रहे हैं आलू और प्याज के भजिए। इसको बरसात के मौसम में खाने का अलग ही मजा है। इसके लिए मैंने लिया है चार मीडियम साइज के प्याज, दो हरी मिर्ची, चार मीडियम साइज के आलू, डेढ़ सौ ग्राम बेसन, एक टीस्पून सौंफ, एक टीस्पून अजवाइन, नमक, लाल मिर्ची, हल्दी और गरम मसाला। साथ में घोल तैयार करने के लिए हम पानी का यूज करेंगे। साथ ही इंग्रेडिएंट्स की लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। सबसे पहले हम भजिए बनाने के लिए हम आलू, प्याज और हरी मिर्ची को चॉप कर लेंगे। आलू, प्याज और हरी मिर्ची को हमने चॉप कर लिया है। ये देखिए, इस साइज का हमने इसको काटा है। प्याज भी हमने सेम इसी साइज का कट किया है। अब हम बेसन का घोल तैयार करेंगे। इसके लिए मिक्सिंग बाउल में सबसे पहले हम बेसन डालेंगे। इसमें मिलाएंगे अजवाइन। अजवाइन को थोड़ा सा हाथों से क्रश करके फिर डालेंगे। साथ में मिलाएंगे सौंफ, लाल मिर्ची हम डालेंगे वन टीस्पून, हल्दी वन फोर टीस्पून और वन टीस्पून गरम मसाला। नमक हमने अभी नहीं डाला है, उसको हम बाद में ऐड करेंगे। अभी इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर एक घोल तैयार करना है। पानी ज्यादा नहीं डालना है, बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा करके ही हमें डालना है। ये इस तरह का गाढ़ा घोल हमने बनाया है, ये देखिए। अब इसमें आलू प्याज मिक्स करेंगे। सबसे पहले डालेंगे आलू, प्याज और कटी हुई हरी मिर्ची। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। ये देखिए एकदम गाढ़ा है, इसी तरह का हमें चाहिए होगा। अब हम इसमें स्वादानुसार नमक डालेंगे। नमक हम पहले नहीं डालते हैं, नमक डालने से ये पानी छोड़ता है तो घोल पतला हो जाता है। ये हमें बिल्कुल लास्ट में ही डालना है। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। ये देखिए, नमक डालने से प्याज ने पानी छोड़ दिया है। अब हम इस तरह से हाथों से इसको लेंगे, थोड़ा सा ऐसे मुट्ठी सा बनाएंगे और फिर इसको कढ़ाई में हमें छोड़ना है। तेल भी गर्म हो गया है। अब चलते हैं कढ़ाई की तरफ। इस तरह से हाथों में लेकर इसको कढ़ाई में छोड़ देंगे।
ये देखिए, इस तरह से पकौड़े हमने डाल दिए हैं। इसको एक साइड से सिकने देंगे, थोड़े से ये तैर के ऊपर आएँगे, उसके बाद इसको टर्न करेंगे। ये एक साइड से गोल्डन हो गए हैं, इसको टर्न करेंगे। ये भजिए दोनों साइड से अच्छे से तल गए हैं। अब मैं इनको निकाल लूँगी। बाकी भी मैं इसी तरह से सारे तल लूँगी। ये सभी भजिए तलकर तैयार हो गए हैं। देखिए कितना सुनहरा कलर इसमें आया है। इस तरह से जब हम भजिए बनाते हैं तो प्याज बहुत ही क्रिस्पी हो जाते हैं और खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं। इसको गरम-गरम सॉस या चटनी के साथ खाइए, ये बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। आप ये रेसिपी जरूर ट्राई करिए। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर पास वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल क्लिक करें। Thank you.